किसान अंदोलन के मद्दे नजर सुप्रीम कोड की बनाई कमीटी की आज पहली बैठक संपन तीन सदस्य अनिल घंवंद अशोक गुलाटी और प्रमोट जोशी बैठक में शामिल किसान अंदोलन को लेकर राहुल गांदी का हला बोल कहा मैं सौफ विसिदी किसावनों के साथ किसानों को ना ठकाया जा सकता है ना उन्हें बेवकूब बनाया जा सकता है 26 जन्वरी से पहले ग्रिह मंत्री के साथ दिल्ली पुलिस की बड़ी बैठक तमाम बड़े अधिकारी बैठक में शामिल अमिर्शाह ने कुरोना योद्धाव का किया सम्मान काई पुलिस वालों ने किया था प्लाजमा दान 26 जन्वरी को पहले खुफिया एजन्सियों और दिल्ली पुलिस का ओपरेशन रोहोंगिया घुसपैट जारी किया गया अलर्ट अब तक दो एफ आई आर्क हो चुकी है तर्ज आठ रोहोंगिया पकड़े गए चीन को लेकर राहूल गांधी से बीजेपी अध्यक जेपी रड़ा ने पुछा सवाल कब तक जूट बोलेगी कॉंग्रेस जिन इलाकों पर सवाल उन्हें पंडित नहरू ने चीन को दिया था गिप्ट महंगाई को लेकर प्रियंगा गांधी का ट्विट एक साल में सबसिडी वाले सिलिंडर पर 140 रुपे बढ़ चुके क्या इनी अच्छे दिनों का वादा था दिल्ली में ठीका करण की सुष्ट रफ्तार पर बोले स्वास्त मंत्री सतेन जयन वैक्सीन लगवाना अपनी मर्जी से है सतेन जयन ने दी जानकारी पंजिकरित लोगों में से 44 पिसदी लोगों ने लगवाया वैक्सीन देश में 24 गंटे में कोरोना के 10,000 से ज़ादा नए मामले कुल आकड़े 1,5 लाग के पार देश में 24 गंटे में 137 लोगों की कोरोना से मौत इस समय दो लाग से ज़ादा एक्टिव केस दिल्ली में 15 कोओं के सैंपल में बर्ट फ्लू की पुष्टी एक हफ़ते पहले हुई थी मौत रिपोर्ट आने के बाद आम लोगों के लिए बंद किया गया लाल किला 26 जन्वरी तक प्रतिबंद दिल्ली का चुडियागर भी बर्ट फ्लू की वज़े से है बंद संजेज हिल पार्क के पास जाने पर ही है रोग ब्रिस्बंग में टीम इंडिया की बेमिसाल जीत दो एक से जीत ली टेसरीज आजंकिया रहाने की कप्तानी में टीम इंडिया ने रचा एतिहास औस्ट्रेलिया को तीन विकेट से हराया वाता नापकी आपका नजर्या आपकी आवाज